हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आप सब कैसे हैं? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे और अपने अपने गार्डन के कामों में व्यस्त होंगे। आज हम Sansevieria प्लांट को रिपोर्ट करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखें और पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। एक्चुअली इसे रिपोर्ट करने का एक और कारण है, चींटियाँ इसमें लग गई हैं फ्रेंड्स। समर के सीज़न में चींटियाँ हमें परेशान करती ही हैं, उनको नमी वाली जगह पसंद होती है, तो ये पॉट में ही अपना घर बनाना शुरू कर देती हैं। देखिए कितनी सारी काली चींटी इसमें लगी हुई है और इसके पांच बेबीज़ निकले हुए हैं। एक मदर प्लांट है और चार नए बेबीज़ इसमें निकल गए हैं। तो मुझे इसे रिपोर्ट करना ही था। और ये एक ऐसा प्लांट है जिसे आप किसी भी मौसम में रिपोर्ट कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह से निकालेंगे हम। ये देखिए ये चार नए बेबीज़ निकले हुए हैं, ये देख रहे हैं। ये मैं इनको सेपरेट कर दूंगी और अलग-अलग पॉट में लगाऊंगी। पुरानी मिट्टी का यूज़ नहीं करेंगे हम, क्योंकि इसमें बहुत सारे चींटियों के अंडे मिल चुके हैं जो हमारी, हमारे प्लांट को ख़राब कर सकते हैं। तो मैं, मैंने इसके लिए नई मिट्टी तैयार कर रखी है। एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा रेत और एक हिस्सा वर्मी कंपोस्ट, और चार पांच मुट्ठी मैंने नीम खली भी ऐड किया है और फंगीसाइड पाउडर भी मिला दिया है। तो देखिए चार नए बेबीज़ इसके निकल गए हैं और ये मदर प्लांट है। तो प्लास्टिक के गमले में मैं रिपोर्ट करूँगी। चार प्लास्टिक के गमले मैंने लिए हैं और एक पुराना गमला जिसमें इसका मदर प्लांट लगा हुआ था उसमें लगाऊंगी। तो कोई ज़्यादा एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल तरीका है। ये देखिए थोड़ा सा गड्ढा करेंगे और लगा देंगे। लगाने के बाद इसमें हम वाटरिंग देख के करेंगे, क्योंकि हमने इसे डिवाइड किया है, तोड़ा है, तो प्लांट्स में फंगस का अटैक हो सकता है, इसलिए आपको पानी देख कर ही देना है। बिल्कुल बिल्कुल मॉइस्चर बना रहे ऐसा ही वाटरिंग करना है, एकदम गीली मिट्टी नहीं रखनी है और इंडोर रखना है अभी कुछ दिनों तक। उसके बाद सुबह की एक आध घंटे की सनलाइट मिले वैसे जगह पर आप रखें तो बहुत अच्छे से चलता है। वैसे तो ये इंडोर चलने वाला प्लांट होता है, अच्छी ग्रोथ शुरू हो तभी आप इसको सनलाइट दें सुबह सुबह की एक आध घंटे की। और ये बहुत खूबसूरत प्लांट होता है, best air purifier plant माना गया है, हवा को शुद्ध करने वाला। और ये मदर प्लांट है, इसको मैं मिट्टी के गमले में ही लगा दूंगी जिसमें ये लगा हुआ था। और चार जो बेबीज़ निकले उनको मैंने प्लास्टिक के पॉट में शिफ्ट कर दिया है।
और बहुत खूबसूरत प्लांट होता है, इसमें बहुत सारी वैरायटी होती है। मेरे पास लॉन्ग वाला भी है और ये जो आप देख रहे हैं वो ड्रॉप वैरायटी है। इसमें वेरीगेटेड भी आता है, ये नॉन वेरीगेटेड है और लॉन्ग वाला जो स्नेक प्लांट आता है उसमें भी वेरीगेटेड और नॉन वेरीगेटेड दोनों आता है। दोनों है मेरे पास, मैं किसी दिन सेपरेट वीडियो डालूँगी इसके केयर टिप्स के ऊपर। तो आज यही करना था। एक पौधे से हम बहुत सारे पौधे तैयार कर सकते हैं स्नेक प्लांट के। और देखिए इसके लीव से भी ये प्लांट तैयार हो जाता है। एक लीव्स टूट गया था, उसको भी मैं लगा देती हूँ। इसमें भी रूटिंग हो जाएगी और नया प्लांट बन जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स कितना खूबसूरत लग रहा है। इसके लीव्स बहुत खूबसूरत होते हैं। तो यही शेयर करना था। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। तब तक के लिए happy gardening, bye, thank you.